Hello, welcome to this video tutorial. आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे एक्सेल में किसी भी Password प्रोटेक्टेड शीट से हम Password को कैसे रिमूव कर सकते हैं। जैसे देखिए, मेरे पास एक Password प्रोटेक्टेड शीट है और इस पर किसी भी डेटा को एडिट या मॉडिफाई करने के लिए जैसे मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ तो मेरे को एक एरर मैसेज शो होता है। तो यहाँ पे डेटा को एडिट या मॉडिफाई करने के लिए हमें क्या करना है, Password की रिक्वायरमेंट होगी। Password डालने के लिए हम क्या करेंगे, रिव्यू टैब में जाएंगे और यहाँ पे अनप्रोटेक्ट करेंगे शीट को। अनप्रोटेक्ट करने के लिए हमारे पास Password नहीं है, हम भूल गए Password को। ठीक है, तो आप इसको क्लोज़ कर दीजिए और इस फाइल को आप सेव कर दीजिए किसी लोकेशन पे और यहाँ पे इसको क्लोज़ कर दीजिए। ये फाइल हमने क्लोज़ कर दी है और यहाँ पे आ गए जहाँ पे हमने फ़ाइल को स्टोर किया हुआ है। यहाँ पे लोकल ड्राइव डी में मेरा प्रैक्टिस फोल्डर, प्रैक्टिस फाइल्स का एक फोल्डर है, उसके अंदर मैंने फ़ाइल को सेव किया है। तो सबसे पहले इस फाइल का हमें एक्सटेंशन फाइंड करना है। तो एक्सटेंशन इसका क्या है, यहाँ पे इसका एक्सटेंशन शो नहीं हो रहा, कई बार शो नहीं होता। तो आप इसको सिलेक्ट कीजिए फ़ाइल को और यहाँ पे व्यू टैब में जाइए और यहाँ पे फाइल नेम एक्सटेंशन पे आप चेक बॉक्स पे टिक ऑन करेंगे तो ये देखिए एक्सटेंशन आपको शो हो जाएगा। इस फाइल को आप क्या करेंगे, कॉपी करके कंट्रोल सी से और कंट्रोल वी से इसको यहीं पे पेस्ट कर दीजिए। तो ये क्या होगा कि इसकी एक डुप्लीकेट कॉपी बन जाएगी। ये हमारी ओरिजिनल फाइल है, ये डुप्लीकेट कॉपी है। डुप्लीकेट कॉपी को हम मॉडिफाई मॉडिफाई करेंगे, इसमें चेंजेस करेंगे Password को रिमूव करने के लिए। तो हमें क्या करना है, इसके एक्सटेंशन को सबसे पहले हम चेंज करेंगे जिप जिप के साथ। ठीक है, तो अभी एक्सटेंशन इसका XLSX है, इसको हम डॉट जिप के साथ कन्वर्ट करेंगे और इस फाइल को जिप में कन्वर्ट कर देंगे। तो एक्सटेंशन को चेंज करने के लिए F2 से भी कर सकते हैं आप। इसके ऊपर राइट क्लिक कीजिए और यहाँ पे देखिए रीनेम का ऑप्शन आ रहा है राइट क्लिक प्रॉपर्टीज़ में। थर्ड ऑप्शन ये है कि आप इस पर क्लिक कीजिए, होम टैब में जाइए और यहाँ पे रीनेम का एक ऑप्शन शो हो रहा है, इस पर क्लिक कीजिए। तो आप ये जो चार लास्ट के करेक्टर हैं चार, इनको सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पे ZIP टाइप कर दीजिए। कहीं भी आप बाहर क्लिक कीजिए तो एक मैसेज आएगा, are you sure you want to change it, yes. और देखिए आपकी फ़ाइल यहाँ पे जिप फोल्डर में कन्वर्ट हो गई। अब आपको क्या करना है कि ये Password प्रोटेक्टर जो जिप फोल्डर आपका जो फाइल बनी हुई है इसको आप डबल क्लिक कीजिए और आपका जो ये फाइल है यहाँ पे एक दूसरे विंडो में ओपन हो गई है। इस विंडो के अंदर देखिए आप यहाँ पे एक्सेल करके एक फोल्डर बना हुआ है, इस पर डबल क्लिक कीजिए और यहाँ पे worksheet का एक दूसरा फोल्डर है, इसको डबल क्लिक कीजिए। यहाँ पे हमारा शीट वन यहाँ पे शो हो रहा है। अब इस शीट वन को क्या करेंगे, इसको ड्रैग कीजिए यहाँ पे जहाँ पे आपका फाइल स्टोर हो रखी है। अब देखिए शीट वन के डेटा को हमें नोटपैड में ओपन करना है मॉडिफिकेशन के लिए, थोड़ा सा चेंजेस करेंगे हम इसमें।
तो मॉडिफिकेशन के लिए डी नोट पैड में ओपन करने के लिए हम क्या करेंगे, इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे ओपन विथ का ऑप्शन है। यहाँ पे हमने नोट पैड को सिलेक्ट किया, मल्टीपल फॉर्मेट्स थे तो यहाँ पे देखिए हमने हमारा जो डेटा है इस तरह से शो होगा। कई बार हमारा डेटा जो है या वर्ड रैप हमने किया हुआ है तो देखिए इस तरह से लैंडस्केप में शो होता है। दोबारा आप इसको वर्टिकली में या पोर्ट्रेट फॉर्मेट में देखने के लिए आप वर्ड रैप पे क्लिक करेंगे तो देखिए डेटा हमारा ऐसे शो होगा। अब आपको कंट्रोल एफ फाइंड करना, प्रेस करना है यहाँ पे। कंट्रोल एफ प्रेस करने के बाद आप क्या करेंगे, प्रोटेक्शन टाइप करेंगे। प्रोटेक्शन टाइप किया और फाइंड नेक्स्ट पे किया तो देखिए हमारे यहाँ पे प्रोटेक्शन फाइंड हो गया। अब हमें क्या करना है कि प्रोटेक्शन से पहले देखिए एक लेस देन का ब्रैकेट शीट प्रोटेक्शन का जो यहाँ पे लेस देन ब्रैकेट है, यहाँ से इसको स्टा, स्टार्ट जहाँ से हो रखा है ये, और इसको ये देखना है कि ये कहाँ पे एंड हो रहा है। तो आप इस तरह से डेटा को सिलेक्ट कर सकते हैं। देखिए जहाँ तक ये एंड होगा उसको हम सिलेक्ट, उतना एरिया हम सिलेक्ट कर देंगे और उसको डिलीट कर देंगे। तो मुझे लग रहा है ये यहाँ पे एंड हो रहा है, इतना एरिया हम क्या करेंगे, डिलीट की प्रेस करेंगे और इस एरिया को डिलीट कर देंगे, इतने पोर्शन को डिलीट कर देंगे। यहाँ पे जो हमारा लेस देन का ब्रैकेट स्टार्ट हो रखा है और यहाँ पे एंड हो रखा है, तो डिलीट की प्रेस करेंगे, ये डेटा हमारा डिलीट हो गया। फाइल में जाइए और इसको सेव कर दीजिए। आपने सेव कर दिया, यहाँ पे इसको क्लोज कर दीजिए। देखिए हमारी फाइल यहाँ पे शो हो रही है जैसे पहले शो हो रही थी। अब क्या करना हमको, यहाँ पे जो ये जिप फोल्डर के अंदर हमें शीट वन शो हो रही है, इसको आप सिलेक्ट कीजिए और बेस्ट प्रैक्टिस ये है कि इसको आप डिलीट कर दीजिए। यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन आ रहा है, डिलीट आपने कर दिया और अपनी इस शीट वन के डेटा को पुल करके यहाँ पे जिप फोल्डर के अंदर ले आइए, जिसके अंदर आपने मॉडिफिकेशन या चेंजेस किए हुए हैं। तो देखिए शीट वन आपकी यहाँ पे आ गई। अब आपको क्या करना है कि इस इस विंडो को आप जिप का जो विंडो है इसको क्लोज कर देंगे और वापस जो इसका एक्सटेंशन जो हमने चेंज किया था एक्स एल एस एक्स से जेड आई पी में किया था, वापस जेड आई पी से एक्स एल एस एक्स में कर देंगे। तो इसको मल्टीपल ऑप्शन मैंने बताया थी, आप एफ टू कर सकते हैं, राइट क्लिक प्रॉपर्टीज़ में रीनेम का ऑप्शन है, या यहाँ पे ऊपर होम टैब में जाइए और रीनेम का ऑप्शन यहाँ पे शो हो रहा है। तो आपको क्या करना है कि इन तीन करेक्टर को सिलेक्ट करेंगे, X L S X type कर देंगे तो हमारा जो फाइल है वापस पुराने फॉर्मेट में आ जाएगी। ठीक है, तो ये देखिए हमारी फाइल यहाँ पे पुराने फॉर्मेट में आ गई। अब इसको हम, ये दोनों एक ही फाइल है, इसका एक कॉपी है, तो हम क्या करेंगे, इसको डबल क्लिक करेंगे।
अब देखते हैं कि हमारा Password यहाँ पे रिमूव हुआ है कि नहीं हुआ। आई होप कि हो गया होगा। आ, सबसे पहले रिव्यू टैब में जाइए और देखिए यहाँ पे देखिए प्रोटेक्ट शीट मांग रहा है, इसका मतलब कि हमारा Password रिमूव हो चुका है। ठीक है, इस पर डेटा पे क्लिक करेंगे, F2 कीजिए या डबल क्लिक कीजिए कहीं पे भी आप, तो देखिए आपकी जो शीट है वो Password प्रोटेक्टेड से हट चुकी है और आप किसी भी तरह का मॉडिफिकेशन इसमें कर सकते हो। आप फॉर्मूला भी चेंज कर सकते हो। ठीक है, तो एक छोटा सा वीडियो था कि किसी भी Password प्रोटेक्टेड worksheet से आप Password को कैसे रिमूव कर सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं अगली बार किसी दूसरे वीडियो के साथ। Thanks for watching.